मुद्दे रहने वाले विधानसभा पर विपक्ष किस तरीके से सरकार को घेरेगा?
देखिए, विपक्ष तो अपना रोल अदा करेगा ही, क्योंकि छः सात महीने में जिस प्रकार से सरकार हर बिंदु के ऊपर फैल हुई है, चाहे वो कानून व्यवस्था की बात हो, चाहे वो बजरी माफिया की बात हो, चाहे महिलाओं के प्रति जो अपराध हो रहे हैं उनकी बात हो, चाहे बिजली पानी को लेकर के पूरी तरीके से ये फैल रही हो, हीट वेव से लोगों की जानें बचाने में फैल रही हो, हर क्षेत्र में पूरी तरीके से फैल है। और जो समाचार आ रहे हैं, जिस प्रकार का हमारे पास में विधानसभा की कार्रवाई का है, उसमें ये कहा गया है कि kirodi lal meena जी जो कृषि मंत्री हैं, उनका जवाब कोई दूसरे मंत्री देंगे। तो मैं समझता हूं कि ये हो क्या रहा है कि धीरे धीरे अब ज्वाला फूट रहा है। और जो भारतीय जनता पार्टी ने जो एमपी के चुनाव में टिकटें बेचने का काम किया, जो तानाशाही केंद्रीय नेतृत्व भारतीय जनता पार्टी ने किया था, और जिस प्रकार से kirodi lal meena जैसे कद्दावर एक नेता का अपमान ये बार बार कर रहे थे और वो इनको चेतावनी दे रहे थे, और सीनियरिटी को, उनके योगदान को, उनके संघर्ष को, उनके अनुभव को दरकिनार करते हुए जिस प्रकार पर्चियों से मुख्यमंत्री बनाने लग गए भारतीय जनता पार्टी का केंद्रीय आला कमान, उसके बाद से और ब्यूरोक्रेसी पूरी तरीके से हावी हो गई, जनप्रतिनिधि की यहाँ कोई कदर नहीं रही। एक थर्ड ग्रेड के टीचर का ये ट्रांसफर नहीं करा सकते, एक बाबू अपने कार्यालय में लगा नहीं सकते, ऐसे ये लगा नहीं सकते, और सारे के सारे बीजेपी के जनप्रतिनिधि ब्यूरोक्रेसी से मिलने के लिए, अपने काम करवाने के लिए, अपनी गुहार करने के लिए वेटिंग लिस्ट में खड़े होने लग गए और पर्चियां कटाने लग गए कि कब मेरा नंबर आए और कब मैं ब्यूरोक्रेसी को अपनी बात कहूं। तो ये जो आलम मैं समझता हूं कि राजस्थान में हुआ है, ये बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है। जनता के मुद्दों के ऊपर इनका कोई फोकस नहीं है। आपसी लड़ाई में इतने ज़्यादा ये भिड़ चुके हैं आपस में कि अब इनका कोई संपट बैठने वाला नहीं है। आज जो समाचार आ रहे हैं कि kirodi lal meena जी काफ़ी दिनों से इस्तीफे की बात कर रहे थे, रघुकुल रीत सदा चली आई, प्राण जाए पर बचन ना जाई। तो अब उनको या तो बचन उनका जाना था या प्राण जाना था। उन्होंने अपना बचन बचा लिया और बचन बच गया तो यूं मान लो प्राण भी बच गया। तो मैं समझता हूं कि जो इस्तीफे की खबर आ रही है, अगर ये सही है तो ये तो केवल शुरुआत है।
अब आप देखना कितने बीजेपी के मंत्री और कितने विधायक इस कुशासन से परेशान होकर के, इस अयोग्य नेतृत्व से परेशान होकर के अपने आप को कुंठित महसूस कर रहे हैं। कोई काम नहीं करवा पा रहे हैं जनता का, न बिजली का, न पानी का, सड़क, न सड़क का, न चिकित्सा का, न शिक्षा का। और मैं समझता हूं कि वो तो खुद का कोई पर्सनल काम भी नहीं करवा पा रहे हैं। तो ये जो हालात बने हुए हैं उसमें अब शुरुआत हुई है, आगे से आगे देखना आप कितने लोग किस तरीके के इस्तीफे देते हैं, बयान देते हैं, कैसे विरोध करते हैं। और ये शुरुआत हो चुकी है राजस्थान में पर्ची से बनी सरकार की पर्ची पुनः बदलने की।
एक और सवाल है कि डॉक्टर kirodi lal meena ने इस्तीफा दे दिया, क्लियर बात, तो वो दिल्ली जो थे आपके पास तो लंबा है, दो दिन से दिल्ली थे, ये क्या कारण रहा होगा, क्या मान?
उनसे दिल्ली का नेतृत्व मिल नहीं रहा है, मिलने के लिए समय नहीं दे रहा है, तो ये बेइज्जती है, एक इतने बड़े सीनियर नेता की एक तरीके से बेइज्जती है। उनसे उनकी तकलीफें नहीं पूछी गई, उनसे टिकट के वितरण में कोई सलाह नहीं नहीं ली गई, वो अपने समाज के लोगों के, प्रदेश के लोगों की काम नहीं करवा रहे थे, करवा पा रहे थे, ऐसी बातें भी उन सब के सामने वो आ रही थी। वो कह दी कह रहे थे कि मोदी जी ने मुझे सात सीटों की जिम्मेदारी दी है, तो उनका जो तात्पर्य हम समझे या प्रदेश की जनता समझे कि ये सातों की सातों सीटों में मेरा कोई राय नहीं है, मुझसे कुछ नहीं पूछा गया, दादागिरी के साथ में पार्टी आला कमान पे हम हम पे ये जो है टिकटें थोपी गई हैं। और उसके बावजूद भी जो हालात प्रदेश में बने हुए हैं, आप बताइए, टोंक के अंदर एक हेड कांस्टेबल बजरी माफिया ने उसकी हत्या कर दी, ये सरकार चुप है। आप चूरू की घटना को ले लो, जयपुर की घटना को ले लो, जोधपुर की घटना को ले लो, आज आए दिन दुर्घटनाएं दुर्घटनाएं हो रही हैं, अपराध बढ़ रहे हैं। और इस छह महीने में तो इन्होंने एक रिकॉर्ड स्थापित कर लिया अपराध बढ़ाने का, और कोई जवाबदार है ही नहीं। मैंने कल परसों भी कहा था कि इस सरकार की स्थिति जो झाउलिया होता है उसकी तरीके से है। झाउलिया जो होता है उसमें जो ऊपर नकुले की वो होते हैं, सूल होती है, तो वो जब चलता है तो उसका पता नहीं चलता कि उसका मुंह किधर है, पिछवाड़ा किधर है, इसके पैर किधर है, इसके कोई हैग नहीं, और हाथ लगा के उसको चेक नहीं कर सकते क्योंकि वो सूल गड़ जाएगी। तो ये स्थिति है कि सरकार को चला कौन रहा है और ये सरकार चल कैसे रही है और ये काम क्या कर रही है सात महीने से, ये प्रदेश की जनता में एक कौतूहल और एक आ, आ, बना हुआ है, सवाल बना हुआ है कि ये कर कौन रहे हैं और क्या कर रहे हैं। और मैं समझता हूं कि दिया कुमारी जी का भी दूसरे लोग पढ़ेंगे, और जो मुझे पता लगा है कि प्रयास किए जा रहे हैं कि वित्त मंत्री दिया कुमारी जी बजट नहीं पढ़े। तो ये भी एक साजिश है। मैं समझता हूं कि इसका समय आने पे खुलासा होगा और बीजेपी के लोग कर रहे हैं, हमें इससे कोई वास्ता नहीं है। कौन बजट वित्त मंत्री पढ़े, मुख्यमंत्री पढ़े, जो कानून में है, जो इनको ठीक लगे, लेकिन इनके हालात ठीक नहीं है। कल हमने देखा था कि मुख्यमंत्री जी सदन में थे, कितने लोग किस नेता से मिल रहे थे, कौन लोग अकेले खड़े थे, ये सब हमने कल अपनी आंखों से देखा और पूरे प्रदेश ने देखा है।